दोस्तों, अगर आप अपने फ़ोन में प्राइवेसी प्रोटेक्शन में आप फिंगरप्रिंट भी लगाना चाहते हैं ताकि आपका जो प्राइवेसी प्रोटेक्शन है वहाँ पे आप पासवर्ड अगर ना भी डालें, अगर आप फिंगरप्रिंट से अनलॉक करना चाहें तो वो भी आपका हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पे आपको करना क्या होगा, सबसे पहले आप चले जाइए अपने फ़ोन की सेटिंग्स में, और जब आप अपने फ़ोन की सेटिंग्स में जाएंगे तो आपको इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा। यहाँ पे आप कर लीजिए नीचे की ओर स्क्रॉल, और नीचे की ओर स्क्रॉल करने पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा, ये वाला पासवर्ड्स एंड सिक्योरिटी का ऑप्शन आपको दिख जाएगा। आप इस पर क्लिक करिए। इस पर क्लिक करने के बाद आपको नया इंटरफेस मिलेगा। यहाँ पे आपको क्लिक करना है प्राइवेसी प्रोटेक्शन पासवर्ड पर। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपसे पूछेगा पासवर्ड, तो जो भी आपका प्राइवेसी प्रोटेक्शन पासवर्ड आपने यहाँ पे लगा रखा हो वो आप डाल दीजिए। उसके बाद आपको इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा। अब यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा, ये वाला नीचे की साइड हल्का अनलॉक विद फिंगरप्रिंट का, यहाँ पे बंद है, आपको इसको सिंपली क्लिक करके ऑन कर देना है। क्लिक करके ऑन करेंगे तो यहाँ पे पासवर्ड कंफर्म करने को पूछ रहा है, तो हमने कंफर्म कर दिया पासवर्ड, और उसके बाद दिखा रहा है रीडिंग फिंगर, ठीक है। तो यहाँ पे फिंगरप्रिंट जो है वेरीफाइड हो गया और यहाँ पे अनलॉक विद फिंगरप्रिंट ऑन हो गया। अब हम प्राइवेसी प्रोटेक्शन जो है उसको अगर हमको अनलॉक करना होगा तो हम फिंगरप्रिंट के थ्रू भी कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस। ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए मैं मिलता हूं आपसे एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।